हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे डिक्सन टेक्नोलॉजी के बारे में। इस कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट अभी यहाँ पर अनाउंस हो चुके हैं और कंपनी ने वेरी शॉकिंग परफॉर्मेंस अपने प्रॉफिट का प्रेजेंट किया है। किस तरीके से स्टैंडअलोन एंड कंसोलिडेटेड कंपनी के अंदर हमें ग्रोथ देखने को मिली है और कंपनी के ऊपर यानी कि स्टॉक प्राइस के अंदर जो ये रिजल्ट के एक्शन कितने बड़े हमें दिखाई दे सकते हैं, उसको यहाँ पर हम स्टडी करेंगे। किसी निवेशक के पास ऑलरेडी अगर डिक्सन टेक्नोलॉजी के शेयर्स है या कोई ऐसा निवेशक ज़रूर होगा जो यहाँ पर खरीदना भी चाहता हो फ्रेश, तो उन सभी को कंपनी के रिजल्ट स्टडी कर लेने चाहिए, जिससे आप अपने डिसीजन प्रॉपर ले पाए, कंपनी के अंदर कैसी सिचुएशन है और कंपनी कैसे आगे हमें ग्रोथ दिखा सकती है, इसका अंदाज़ा आपको रिजल्ट देखकर आ जाएगा। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो ज़रूर Kamai Ka Adda इस यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना। पहले यहाँ पर हम डिक्सन टेक्नोलॉजी के स्टैंडर्ड रिजल्ट को स्टडी करेंगे और आगे जाकर मैं आपको कंसोलिडेटेड रिजल्ट के डिटेल्स और फिर स्टॉक से रिलेटेड भी अंडरस्टैंडिंग करेंगे, जो इसके अंदर हमें अभी एक्चुअली जो लेवल दिखाई दे रहे हैं उससे रिलेटेड भी। अब दोस्तों जो फिगर यहाँ पर हमारे आगे प्रेजेंट है उसके जो भी यहाँ पर जैसे कि इन करोड़ में होते हैं फिगर, कुछ मिलियन में होते हैं और कुछ लैक्स में। तो ये जो डिक्सन टेक्नोलॉजी ने प्रेजेंट किए हैं सभी इन लैक्स में है फिगर्स। और पहले हम डायरेक्टली कंपनी का जो नेट इनकम है उसको स्टडी करते हैं। पिछले साल सितंबर 2022 के अंदर डिक्सन टेक्नोलॉजी कमा रही थी टोटल इनकम देखिए वो था two lakh twenty nine thousand six hundred twenty one lakhs का। वो दोस्तों सितंबर 2023 में घटकर हो गया है two lakh eight thousand one hundred five. अभी देखिए आप सिर्फ कंसोलिडेटेड रिजल्ट का जो यहाँ पर इनकम या नेट प्रॉफिट देखकर अंदाज़ा मत लगाना, कंपनी के स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों को भी देखना। ऐसा नहीं कि आप सिर्फ एक ही रिजल्ट देख रहे हैं और आप समझ रहे हैं कि कंपनी का ऐसा ही परफॉर्मेंस दोनों तरफ होगा, ऐसा नहीं है। इसलिए आप पूरे डिटेल्स को देखिए। तो इनकम क्या नज़र आता है दोस्तों, ईयरली बेसिस पर थोड़ा डाउन दिखाई दे रहा है डिक्सन टेक्नोलॉजी का स्टैंडर्ड रिजल्ट में। और क्वार्टरली देखेंगे जून 2023 में जो डिक्सन टेक्नोलॉजी इनकम कमा रही थी one lakh fifty one thousand six hundred fifty two, जो यहाँ पर लैक्स में, वो हमें बढ़कर two lakh eight thousand one hundred five देखने को मिलता है। यानी कि ईयरली बेसिस पर तो इम्प्रूवमेंट नहीं थी, बट क्वार्टरली आप यहाँ पर इनकम के अंदर इम्प्रूवमेंट देख सकते हैं। अगर दोस्तों हम डायरेक्टली अभी प्रॉफिट के बारे में बात करें तो डिक्सन टेक्नोलॉजी ने जो प्रॉफिट जनरेट किया वो यहाँ पर काफ़ी शॉकिंग है। पिछले साल यहाँ पर सितंबर 2022 में नेट प्रॉफिट कमाया था डिक्सन टेक्नोलॉजी ने 5882 लैक्स का, वो दोस्तों घटकर 5725 लैक्स हो गया। तो आप यहाँ पर ईयरली बेसिस पर नेट प्रॉफिट में आल्सो डाउन परफॉर्मेंस देख सकते हैं। और अभी क्वार्टरली देखिए तो 4795 लैक्स से नेट प्रॉफिट बढ़कर 5725 हो गया। यानी क्वार्टरली बेसिस पर इनकम भी बढ़ा स्टैंडअलोन रिजल्ट में एंड नेट प्रॉफिट आल्सो। अब दोस्तों अर्निंग पर शेयर की बात करें तो वो भी आपको सेम देखने को मिलेगा, जैसे ईयरली बेसिस पर थोड़ा डाउन अर्निंग पर शेयर और क्वार्टरली बेसिस पर इंप्रूवमेंट में। अब बात करेंगे कंसोलिडेटेड रिजल्ट के बारे में। यहाँ पर दोस्तों कंसोलिडेटेड रिजल्ट जो है उसके अंदर भी सभी फिगर्स इन लैक्स में ही है और डायरेक्टली यहाँ पर मैं कंपनी का आपको इनकम बता देता हूँ। तो जैसे पिछले जो हमने स्टैंडर्ड के रिजल्ट देखे वैसे ही ये नंबर नहीं है, चेंज है इसके अंदर। सितंबर 2022 के अंदर जो कंपनी इनकम कमा रही थी डिक्सन टेक्नोलॉजी वो था three lakh eighty six thousand seven hundred thirty two, वो दोस्तों बढ़कर four lakh ninety four thousand three hundred ninety हो गया है सितंबर 2023 में। यानी आप देख रहे हैं कितना तेजी से कंपनी का इनकम बढ़ रहा है कंसोलिडेटेड रिजल्ट के अंदर। और अगर हम वैसे ही कंपनी के क्वार्टरली बेसिस पर इनकम को देखें जो था देखिए three lakhs twenty seven thousand four hundred thirty five lakhs का, वो बढ़कर four lakh ninety four thousand three hundred ninety का हो गया है सितंबर 2023 में। यानी काफ़ी बड़ी तेज़ी कंपनी के आपको इनकम के अंदर ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस पर देखने को मिलेगी। अब दोस्तों नेट प्रॉफिट में भी इससे कई धमाकेदार परफॉर्मेंस प्रेजेंट किया है, देखने लायक है कंपनी के रिजल्ट, इसलिए तो मैं आपको यहाँ पर बता रहा था कि आपको पूरे रिजल्ट देखने चाहिए। डिक्सन टेक्नोलॉजी पिछले साल कमा रही थी seven thousand seven hundred twelve lakhs का नेट प्रॉफिट, दोस्तों वो बढ़कर हो गया है eleven thousand three hundred thirty six lakhs का। तो आप देख रहे हैं ईयरली बेसिस पर क्या बड़ी तेज़ी है कंपनी के नेट प्रॉफिट में, 7,700 से डायरेक्ट 11,300 ये नेट प्रॉफिट है ईयरली बेसिस पर। और अभी क्वार्टरली देखिए 6,719 जो यहाँ पर था नेट प्रॉफिट, वो डायरेक्टली बढ़कर देखिए eleven thousand 336 हो गया। बोले तो कंपनी के रिजल्ट में आपको yearly and quarterly net profit में और इनकम में काफ़ी आउटस्टैंडिंग ग्रोथ देखने को मिलेगी डिक्सन टेक्नोलॉजी के। यानी दोस्तों कंपनी के रिजल्ट कंसोलिडेट बहुत अच्छे हैं और कंपनी ने नेक्स्ट लेवल के अचीवमेंट्स दिखाए। और आपको कोई डाउट हो तो आप यहाँ पर स्टडी कर सकते हैं अर्निंग पर शेयर को। आप यहाँ पर देखेंगे तो जो बेसिक अर्निंग पर शेयर है 13 का था वो डायरेक्टली 19 का हो गया और 11 का था वो 19 का हो गया। तो सुप्रीम परफॉर्मेंस कंपनी ने प्रेजेंट किया कंसोलिडेटेड रिजल्ट के अंदर। यहाँ पर अब दोस्तों जैसे कि निवेशक के माइंड में बहुत से सवाल आते हैं कि सर परसेंटेज में आपने बताया नहीं, तो नेट प्रॉफिट अप हुआ है देखिए 47%। आप यहाँ पर रेवेन्यू आल्सो देख सकते हैं 27%। देखिए ये जो आर्टिकल्स होते हैं ना उसके अंदर सिर्फ कभी पॉजिटिव पॉइंट्स तो कभी निगेटिव पॉइंट्स होते हैं। क्या होता है हाईलाइट करने के लिए कभी प्रॉफिट दिखाया जाएगा। अभी ये बात आपको तो पता ही नहीं होगी ना कि एक्चुअली कंसोलिडेट में हुआ है या यहाँ पर स्टैंडअलोन बेसिस पर हुआ है। ये चीज़ें देखने के लिए प्रॉपर वेबसाइट से ही आपको यहाँ पर पीडीएफ देखना पड़ेगी, जिससे आप बढ़िया तरीके से समझ पाए। अभी देखिए दोस्तों डिक्सन टेक्नोलॉजी का शेयर चल रहा है 5350 के करीब और ये अभी नया जो फिफ्टी हाई बनाया 5600 रुपये का उसके नज़दीक चल रहा है। इसके अंदर अगर आपको मार्केट ने कमबैक कर कर दिखाया, मार्केट में प्रेशर नहीं रहा, तो मैं आपको कहूँगा ये कंपनी के अंदर आपको छः साढ़े छः हज़ार के करीब स्टॉक के अंदर इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी। और मार्केट के अंदर प्रेशर रहा तो दोस्तों करेक्शन और भी हमें देखने को मिल सकते हैं। देखिए मार्केट कैसे रिएक्ट करता है उस पर डिपेंड है। आप ज़रूर फर्दर स्टडी कीजिए, लर्निंग पर्पज़ के लिए मैंने आपको रिजल्ट बता दिए, आप ज़रूर आगे यहाँ पर डिसीजन ले सकते हैं रिजल्ट को देखकर। Thank you so much.